Churu की राजगढ़ तहसील के bhainsali गांव में एक महीने से रहस्यमयी आग लगने के मामले की पुलिस अब साइंटिफिक तरीके से जांच कर रही है। मामले में अब नया मोड़ भी सामने आया है, जिसमें पुलिस ने कोर्ट की परमिशन से मृत बच्चे के शव को वापस बाहर निकलवाकर मेडिकल बोर्ड से उसका पोस्टमार्टम करवाया है, जिसकी रिपोर्ट आने के बाद पुलिस अब आगे का कदम उठाएगी। एस पी जय यादव ने बताया कि bhainsali में रहस्यमयी तरीके से आग लगने के मामले में पुलिस पुख्ता सबूत के साथ आगे बढ़ रही है। पुलिस अब इस मामले की वैज्ञानिक पद्धति साइंटिफिक तरीके से जांच करने में जुटी है। पुलिस ने कोर्ट से परमिशन लेकर एक मृतक बच्चे का दफनाया हुआ शव बाहर निकलवाकर उसका मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम भी करवाया है, जिसकी पूरी रिपोर्ट आने का इंतजार किया जा रहा है। पुलिस मामले की हर कड़ी से कड़ी को जोड़ने का प्रयास कर रही है। एस पी जय यादव ने बताया कि मामले की जांच करने गई पुलिस टीम पर हमला भी हुआ है। इसको लेकर भी जांच कर रहे हैं कि पुलिस तो मामले की जांच करने गई थी, फिर पुलिस पर ही हमला क्यों किया गया। उन्होंने बताया कि पुलिस जल्द ही मामले में खुलासा करेगी।
गाँव में जो लोगों का कहना है कि अचानक ही वो एक व्यक्ति है भूप सिंह, उसके घर में आग वाग लग जाती है और पिछले ए, कुछ महीनों में उनके घर में तीन डेथ भी हो गई है। तो इसके संबंध में एक वैज्ञानिक तरीके से हम इसके साइंटिफिक तरीके से जांच कर रहे हैं, जिसके अंदर जो बच्चे की डेथ हुई थी चार साल की, जिसको ज़मीन में गाड़ा गया था, उस बच्चे की हमने प्रशासन से परमिशन लेके उस बॉडी को भी रिकवर कराया और उसका पोस्टमार्टम कराया गया है, ताकि आगे का पता चले कि बच्चे की जो डेथ थी असलियत में हुई किस लिए है, किस कारण से हुई थी और घर में जो आग लगी है उसके बारे में हम पता कर रहे हैं। जल्दी ही इस मामले का खुलासा कर दिया जाएगा।
कोटा और सीकर जाने की जरूरत नहीं। पिछले तीस साल के श्रेष्ठ अनुभव से लाखों डॉक्टर और इंजीनियर बनाने के बाद कोटा का प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान अब महेंद्रगढ़ में भी। कक्षा बारहवीं के विद्यार्थियों के लिए उनतीस फरवरी, ग्यारहवीं और प्री फाउंडेशन के विद्यार्थियों के लिए अट्ठाईस मार्च से नया बैच प्रारंभ, केवल लिमिटेड सीट के साथ। अधिक जानकारी के लिए अभी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें।